Hello student, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Geological time scale. जैसे कि नाम ही बता रहा है, Geological time scale के बारे में डिस्कशन करना है। That means ancient period से लेकर अब तक का जो पीरियड है, ठीक है, उसमें क्या क्या हिस्टोरिकल इवेंट्स हुए, किस तरीके से हुए, तो वो सारे इवेंट्स को जो होते हैं हम स्टडी करते हैं Geological time scale में। समझते हैं Geological time scale क्या होता है। सबसे पहले आपको ये बात बता दें कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये जो है टोटल मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन जो होते हैं इस पे पूछे जाते हैं कि किस पीरियड में जो है मतलब क्या हुआ, कौन सा एज जो होता है एम्फीबियन एज है, कौन सा एज जो होता है फिशिंग एज है, और कौन सा जहाँ कहाँ पर सबसे ज़्यादा इन्वर्टिब्रेट्स पाए गए। इस टाइप के क्वेश्चन जो होते हैं इससे मतलब Geological time scale से पूछे जाते हैं। इसीलिए एकदम ध्यान से आप इसके एग्जाम्पल्स को याद रखेंगे और किस किस मतलब पीरियड में क्या हुआ, उसकी कैरेक्टरिस्टिक क्या थी, उसे ध्यान से सुन के आपको याद रखना है, क्योंकि इस पे टोटल मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन जो होते हैं पूछे जाते हैं। ठीक है, तो Geological time scale को हम डिस्कस करते हैं कि एक्चुअल में Geological time scale क्या है। Geological time scale is a chronological sequence of geologic and evolutionary events covering the physical formation and development of the earth. ये क्या कह रहा है, क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस बता रहा है। क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस यानी एंशिएंट लाइफ से अब तक के जो भी चीजें हुई हैं, ठीक है, जितने भी इवेंट्स हुए हैं, कौन सी स्पीसीज सबसे पहले आई, फिर उसके बाद जो होती कौन सी स्पीसीज आई, उनमें इवोल्यूशन कैसे हुआ, ठीक है, तो उसी को हम क्या कहते हैं, क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस, यानी इवेंट्स को अरेंज करना। ठीक है, जितने भी हिस्टोरिकल इवेंट्स हुए हैं पहले से लेकर अब तक, उनको जो होता है उसे सीक्वेंस में लगाया जाता है, तो उसी को हम कहते हैं chronological sequence of geologic and evolutionary events. Obviously evolution हुआ ना, सबसे पहले जो होती है बैक्टीरिया का फॉर्मेशन हुआ, फिर उसके बाद जो होती है अदर स्पीसीज आनी हो शुरू हुई, स्पीसीज में जो होती हैं जैसे मतलब फिर उसके जो एंसेस्टर थे, फिर उनके जो डिसेंडेंट थे, तो इन सब चीज़ों को जो होता है हम Geological time scale में डिस्कस करते हैं, उन्हें बताया जाता है कि कब क्या क्या चेंजेस हुए। ठीक है, इवन फिजिकल चेंजेस और जो होते हैं डेवलपमेंट की भी हम इसमें बात करते हैं। ठीक है, the geological time scale is divided into eon, era, period, epoch and age. ठीक है, तो इनको समझते हैं कि सबसे बड़ा जो होता है यहाँ पर इयॉन होता है। ठीक है, टू और Two or more geological eras form an eon, मतलब दो और दो से ज्यादा एरा मिलकर जो होते हैं इऑन, यानी सबसे बड़ी कैटेगरी किसकी होती है, इऑन की आती है, ठीक है। Which is the largest division of geological time, सबसे बड़ा डिवीजन होता है, lasting many hundred of million of years, ठीक है। इसके hundred of million of years को मिला के जो होता है इऑन बनता है। फिर इऑन के बाद जो होता है एरा आता है। एरा जो होता है दो और मोर जियोलॉजिकल पीरियड से मिलकर बना हुआ होता है, जिसमें जो होते हैं हंड्रेड ऑफ ईयर्स जो होते हैं का ड्यूरेशन होता है। हम जब ड्यूरेशन की बात करते हैं तो उस ड्यूरेशन को इसमें काउंट किया जाता है। यहाँ पर क्या है, hundreds of million of years, ठीक है। तो यहाँ पर जो है कि एरा जो होता है इऑन से मतलब थोड़ा सा कम होता है, ठीक है। फिर पीरियड की बात करें तो पीरियड क्या होता है कि the period is the basic unit of geological time, ठीक है, in which a single type of rock system is form, मतलब कौन से पीरियड में जो होती है कौन सी इवेंट्स हुए, ठीक है, तो उसे जो होता है डिस्कस किया जाता है पीरियड में। मीन्स कौन सी स्पीसी, जैसे एज ऑफ एम्फीबियंस है, एज ऑफ फिशेज है, ठीक है, तो ये सिस्टम जो होते हैं पीरियड्स में स्टडी किए जाते हैं। और इसमें क्या होता है, lasting ten year millions of years, यहाँ पर क्या है हंड्रेड, यहाँ पर क्या है, सॉरी ये थाउजेंड है, ठीक है, thousand of million of years, यहाँ पर हंड्रेड है, यहाँ पर कितने हैं टेन मिलियन ऑफ ईयर्स का जो होता है एक पीरियड होता है, ठीक है। इपॉक की अगर हम बात करें तो इपॉक जो होता है उससे भी छोटा होता है। An epoch is a division of geological period, ठीक है। जब पीरियड को कैटेगराइज या क्लासिफाई किया जाता है तो उसे किस में बांटा जाता है, इपॉक में डिवाइड किया जाता है। It is it is the smallest division of geological time, the lasting several million of years, means ten से जो होता है कम होता है, ठीक है। एज की बात की जाए तो एज जो होती है एक पर्टिकुलर यूनिट होती है, ठीक है, कि कौन सी यूनिट है, डिस्टिंग्विश बाय सम फीचर, जैसे कि हम बोलते हैं कि एज ऑफ आईज आया था, ठीक है, तो उसको एज में रखा जाता है। Age is shorter than epoch, usually lasting from a few millions, एक या दो या तीन मिलियन से मिलकर जो होता है एज बनता है, to about hundred million of years, ठीक है। अब हम इसको डिस्कस करते हैं कि कौन से पीरियड में या कौन से एरा में कौन से इवेंट्स हुए थे। आपको जियोलॉजिकल टाइम स्केल में कुछ ध्यान नहीं देना है, बस आपको देखना है कि किस एरा में क्या हुआ था, कहाँ पर मास एक्सटिंक्शन हुआ था, कहाँ पर कौन सी चीजें जो होती है डेवलप हुई थी, बस आपको इतना ही याद रखना है, ठीक है। अगर आप इस लेक्चर को और इसके एग्जाम्पल्स को अच्छे तरीके से याद कर लें तो आप इजीली जो होते हैं इसके क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि टोटल मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस इस पे पूछे जाते हैं।
तो पहली बात जो होती है सबसे बड़ा इयॉन ही था, ठीक है, thousand of million of years से मिलकर बना हुआ था। हेडियन जो था, हेडियन इयॉन की अगर बात करें तो यहाँ पर इयॉन में जो होता है, हेडियन इयन में जो क्या हुआ था, no life form on earth surface, कोई भी लाइफ नहीं थी इस टाइम पे। एटमॉस्फेयर डेवलप हो रहा था, अर्थ का फॉर्मेशन हो गया था, एटमॉस्फेयर डेवलप हो रहा था, लेकिन अभी तक कोई भी लाइफ इस पीरियड में नहीं आई थी, ठीक है। हेडियन इयॉन के बाद आता है आर्कियन। बैक्टीरिया, आर्कियन जो होता है यहाँ पर एक्चुअली बैक्टीरिया का फॉर्मेशन स्टार्ट हो गया था, ठीक है। Bacterial microfossil was present, photosynthetic bacteria, stromatolites जिसे हम कहते हैं वन सेल ऑर्गेनिज्म। स्ट्रोमेटोलाइट्स क्या है? वन सेल ऑर्गेनिज्म है, इवॉल्व। फर्स्ट यूकैरियोट, ये क्या था? देखो जहां पर मोस्टली आर्कियन में क्या था, बैक्टीरिया का जो होता है ग्रोथ स्टार्ट हो गया था, और स्ट्रोमेटोलाइट जो है ये यूकैरियोट है, जबकि हम बैक्टीरिया को किस में रखते हैं, प्रोकैरियोट्स में रखते हैं, ठीक है। बैक्टीरिया का डेवलपमेंट किस में हुआ था, आर्कियन में हुआ था, और पहला यूकैरियोट भी आर्कियन में ही आया, और पहला यूकैरियोट कौन सा है, स्ट्रोमेटोलाइट्स, ठीक है, वन सेल्ड ऑर्गेनिज्म है। उसके बाद प्रोटेरोजोइक, ये एरा है, ठीक है, प्रोटोजोइक प्रोटेरोजोइक एरा है। इसमें क्या हुआ, that is era of ancient life. ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जाता है कि एरा ऑफ एंशिएंट लाइफ किसे कहा जाता है, तो प्रोटो प्रोटेरोजोइक एरा को एरा ऑफ एंशिएंट लाइफ कहा जाता है। यहाँ पर जो है ओरिजिन जो होती है मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म की हो गई थी, ठीक है। जैसे multi cellular organism just like sponges, coelenterate जो होता है, यहाँ पर इनका डेवलपमेंट स्टार्ट हो गया था। कॉलोनीज भी बन गई थी, किसकी, एल्गी की कॉलोनी जो होती है बन गई थी, प्लैंकटन जो होते हैं वो आ गए थे। मतलब आप देख सकते हैं कि जो सबसे पहली जो लाइफ आई थी वो मतलब पानी में ही आई है, ठीक है। ये सारे ऑर्गेनिज्म जो होते हैं पानी में ही डेवलप हुए थे। जितने भी हम ये जो बैक्टीरिया की भी बात कर रहे हैं, यूकैरियोट्स की भी बात कर रहे हैं, सबसे पहले लाइफ जो है वो पानी में ही आई है। बाद में जो होती है मतलब अर्थ पे रहने वाले ऑर्गेनिज्म का डेवलपमेंट हुआ है। हम जितने भी पहले आर्कियन की बात करें तो वहां पर बस इतना ही याद रखना है कि प्रोकैरियोट सबसे पहले डेवलप हुए, उसके बाद आर्कियन के पीरियड में ही पहला यूकैरियोट। ये क्वेश्चन आपको आता है कि सबसे पहले यूकैरियोट किस एरा में या किस इयॉन में आया था, तो आर्कियन में सबसे पहला जो होता है यूकैरियोट आया था, ठीक है। प्रोटेरोजोइक में क्या आया, कि इसको एरा ऑफ एंशिएंट लाइफ कहते हैं। मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म का फॉर्मेशन जो होता है यहाँ पर हो चुका था। कॉलोनियल एल्गी और प्लैंकटॉन जो होते हैं, प्लैंकटॉन्स क्या होते हैं, ये स्मॉल प्लांट्स होते हैं, ठीक है, ये कहाँ पर पानी के सरफेस पे जो होते हैं तैरते हैं, तो उन्हें क्या कहते हैं, प्लैंकटॉन बोलते हैं। तो प्लैंकटॉन का फॉर्मेशन जो होता है प्रोटेरोजोइक एरा में स्टार्ट हो गया था। फिर उसके बाद जो दूसरा एरा है पैलेोजोइक एरा है, उसको डिवाइड किया गया है पीरियड्स में, है ना। एरा जो होता है बड़ा होता है, कई सारे दो दो से ज्यादा है मतलब पीरियड्स मिलकर जो होते हैं एक एरा को बनाते हैं। तो ये पैलेोजोइक एरा को भी जो होते हैं पीरियड्स में डिवाइड किया गया। तो जो पीरियड्स में डिवाइड किया गया तो इसमें जो होता है सबसे पहला जो मतलब पीरियड था वो था कैम्ब्रियन पीरियड, ठीक है, जिसे इसी कैम्ब्रियन पीरियड को जो होता है एज ऑफ इनवर्टिब्रेट कहा जाता है। Most important point according to exam point of view, ठीक है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि क्वेश्चन पूछा जाता है कि एज ऑफ इनवर्टिब्रेट कौन सा मतलब पीरियड है, तो आपको बताना है कि एज ऑफ इनवर्टिब्रेट जो होता है कैम्ब्रियन पीरियड में आता है। इसमें जो होता है मैसिव राइज हुआ था, किसका, मैरीन इनवर्टिब्रेट्स का, ठीक है।